दोस्तों रोज एक पौदा कारिकरम में आज जंगल जिलेबी स्वीट टैमरीन नाम का पेड़ का पारमी देखें ये स्वीट टैमरीन का पेड़े अब घर का आसपास में अब ज़खाय लागा रहता है ये गर्मी के पौदा सीजन में इसका फौल आता है ये आप देख रहे हैं ये जंगल जिलेबी ये जंगल जिलेबी बहुत ज्यादा प्वोस्टिक रहता है इसमें ज्यादा कैल्सियम ज्यादा रहता है विटेमिन सी बहुत ज्यादा रहता है इसका लवा इसका फूल पती इसका चाल सब में भी मेडिकल प्रापिडिस बहुत जादा है इसके बार हमें एक एक करके देखें दोस्तो जंगल जिले भी आप लोग सब देखा होगा घर का असपास सब जगा रहता है मिल जाता है जंगल जिले भी गर्मी के मौसम में जादा आता है ये की सीजन में एकी सीजन रहता है साल में एक बार गर्मी के ठाय में आता है जंगल जिले भी बहुत पोस्टिक रहता है इसका रोज तीन फल खाने से हड्य मजबूत होता है खुन साफ होता ब्लड प्युरिफाइब होता इससे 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 आस्टियो पॉरोसिस स्काउट आर्थरिटिस यह सब के लिए एक अभी भी सीशन में मिलता है उसी टाइम इन लोग खाने से हड़ी मजबूत होता है वो सब दिक्कत नहीं आता है दोस्तो ये जंधल जिलबी का पत्तियो कमुटि बढ़ लेकि पत्ति पूर दूनों क away मुटि बढ़ लेकि उसका साथ तोड़ा से खाले मित जीरा डालके पानी डालके उबालके पीने से अलसर ठीक होता है डाइजेश्ण प्राव bridge wasta है भू क अच्चा से लगता है गेस प्रावलम ठीक होता है, गेस सब भागा निकल जाता है, पेड़ दर्ग ठीक होता है, इसका लगवा ब्लेड में ब्लेड शुकर लेवल खम होता है, सेक्सवली ट्रैंस्मिटेड डिसीज ठीक होता है. दोस्तों, रोज कभी भी मिलता है वो समय, दस-पंदरा फल इसका बीच को अंदर का बीच का बीच का निकालके, तोरा सा नमक खाली मिर्च डालके, पीसके, पानी डालके पीसके, इसका एक सुब जैसे बना के पीने से, हड्डियों मद्बूत होता है. दाद दर्ध ठीक होता है, गुटने का दर्ध ठीक होता है, इसमें कैल्शिय मातरा बह ज़्यादा है. दोस्तों, एक जंगिल जिलेदी का पत्तियों का पिना बानी डाले पीसके, उसका गुटने में, जोडों में, कई भी सूजन में, एक लेब जैसे लहाने से, वो जल्दी ठीक हो जाता है. दोस्तों, स्वीट टैमरिन, ये जंगिल जिलेदी का रोज खाने से, स्टीडी, सेक्स्वल ट्रांस्मिटर डिसीट ठीक होता है, इसका अलबा बलड प्यूरिफाइव होता है. दोस्तों, बहुत लोग का एक्सिलेंड में मल्टिपल फ्राक्चर होता है, उस समय ये जंगिल जिलेदी का अब रेगलर खाने से, घल्दी ठीक हो जूड़ जाता है, बलड लास खम होता है, इसका अलबा शरीर में भी खईवी खून निकलता है, लूस मोशन होता है, वो खून के साथ भी टाइलेट होता है, वो भी तही होता है, दोस्तों, ये जंगिल जिलेबी का अंदर से खाले रंग का बीज निकलता है, वोजिद बीज को बाइल करके उसी पानी से चोटो को दोने के दोने से पुराना गाउव में लखाने से जंदी ठीक होता है, इसका जंदी का थेल मिलाएकर गरम करके शरीर में कई भी सूजन होता है, दर्द होता है, वो जहाब लहाने से जल्ली टीक हो जाता है, दोस्तों जंगिल जिलेबी का पती पूल दोनों का मक्टी बर लेके, पानी डाल के अबाल के पीने से बुकार टीक होता है, पचीने से पानी डाल के वाल के इन में एक दो बार पीने से लूस मोशन तायलेट का साथ खून आना है वो सब बंद हो जाता है लेडिस को हेवी बिलीडिंग एसे ठीक होता है दोस्तों मुँ में जाड में खून आता है दाद का पीचे सुजन हो जाता है खून आता है उसी समय यह जंगल जिलेबी का पत्यों का फ़रा देर मुह में चवाके थूकने से वूग का अंदर का बैक्टिरिया सब खतम हो जाता है वो खूण आना बंद गोड़ जाता दाद में दोस्तों जंगल जिले भी इसका पत्ती हो तोड़ने टेम में सावधानी से थोड़ दीजिए इसमें छोटा-छोटा खाटे रहता है इसलिए सावधानी से तोड़ दीजिए